कल CBIA ने चार्जशीट फाइल की है सो कॉल्ड शराब घोटाले में और उस चार्जशीट में मनीश सिसोधिया जी का नाम नहीं है तो एक तरह से CBIA ने मनीश सिसोधिया को क्लीन चिट दे दी CBIA और E.D. के लगबग 800 आफिसर्ज पिछले चार महीनों से इस केस पे काम कर रहे है इन एजनसीज ने रात दिन काम कर रहे है 24 घंटे काम कर रहे है उनको एक ही काम दिया गया था कि कुछ भी करो मनीश सिसोधिया के खिलाफ कुछ भी सबूत ले के आओ मनीश सिसोधिया को गिरफतार करना है कल की चार्शीर से ये थाबित हो गया कि इनको मनीज से सोदिया के खिलाफ रती भर भी सबूत नहीं मिला चुनाव के एक हफ़ता रह गया, MCD चुनाव का, अगर उने इतना सा भी सबूत मिला होता तो वो उसको इतना उच्छालते इतना उच्छालते जब कुछ नहीं होता तब इतना उच्छालते हैं इसका मतलब उनको रती भर भी सबूत मनी से सोदिया के खिलाफ नहीं मिला इस दुराने इन्होंने 800 अफसरों काम किया, 24 गंटे काम किया पांसो से ज़्यादा जगे रेड मारी मनिसी सोधिया जी के सारे ठीकानों पे रेड मारी गई उनकी दिवारे तोड़ तोड़ के देखा गया कि अंदर कहीं कैश तो नहीं है ये कह रहे थे दस हजार करोड का गोटाला है उनके गदे फाड़ फाड़ के देखे गए कि उनसमें कोई पैसा तो नहीं है उनके लॉकर सारे देखे गए मनिसी सोधिया का एक ही बैंक लॉकर है वो देखा गया मनिसी सोधिया कि जितना गाउं में सारे रिष्टेदारों सब की जाच कर लिए इनोंने कुछ भी नहीं निकला तो कल की चार्जशीट ये दिखाती है कि इनको रत्ती भर भी सबूत नहीं मिला और ये जो कह रहे हैं कि अभी जाँच जारी है और एडिशनल सप्लिमेंटरी चार्जशीट आ सकती है वो तो अब अपना चेहरा बचाने के लिए फेस सेविंग के लिए और क्या कहेंगे हमारी जाँच तो प्रधानमंत्री जी जिन्दिगी भर कराएंगे जब तक हम जिन्दा हैं तब तक जाँच चलती रहेगी 2015 में जब हमारी सरकार बनी थी तब से जाँच शुरू है सारी एजेंसिस हमारी जाँच करने में लगी हुई है तो हमारी जाँच तो जिन्दिगी भर जा रही है लेकिन अब तक इन लोगों को आज तक जो इन्होंने जाँच की उसमें रत्ती भर भी इतना सा भी सबूत नहीं मिला 25 पैसे की भी इनको कहीं गड़बड नहीं मिली तो मैं हमेशा कहता हूँ प्रधान मंत्री जी से हम इमानदारी का सर्टिफिकेट लेके आया है प्रधान मंत्री जी पर्सनली इस केस को मॉनिटर कर रहे थे मेरे सुत्रों ने बताया है प्रधानमंत्री जी पर्सनली CBI डिरेक्टर से मिलते थे प्रधानमंत्री जी पर्सनली ED डिरेक्टर से मिलते थे उनको प्रधानमंत्री जी ने निर्देश दिये हुए थे कि कुछ भी करो मनी सिसोदिया को गिरफतार करो लेकिन सारी जाँच के बावजूद ये मनी सिसोदिया के खिलाफ जरासा भी सबूत नहीं ले पाए आज हम गर्व के साथ पूरे देश के सामने कह सकते हैं केजरीवाल कट्टर इमानदार है हमारी पार्टी कट्टर इमानदार है और हमारे खिलाफ इन लोगों ने पूरी जाँच कर ली हमारे खिलाफ जरासा भी सबूत ये लोग नहीं ला पाए इसी आज मैं खड़ा होके कहता हूँ मैं कट्टर इमानदार हूँ भारती राजनीती के अंदर एक भी नेता आज ऐसा नहीं है जो खड़ा होके कहा दे कि मैं कट्टर इमानदार हूँ मैं बीजेपी के नेताओं को चैलेंज करता हूँ कोई खड़ा होके कहा दे वो कट्टर इमानदार है इसी वज़े से इनको तकलीफ है इसी वज़े से ये रोज कीचड फैंकते हैं हमारे उपर लेकिन इनने इतनी हमारी जाच कर ली, इतनी जाच कर ली, सारी फाइलों की जाच कर ली, सारे अफसरों को लगा दिया, सारी एजेंसिस को लगा दिया, ये कुछ नहीं निकाल पाए, आज तक केवल शराब भोटाला ने किसी केस में कुछ नहीं निकाल पाए मेरी अब हाद जोड़के प्रधानवंत्री जी से एक ही अपील है प्रधानवंत्री जी कहते हैं आप 18 गंटे काम करते हैं 18 के 18 गंटे आप बस यही सोचते हैं कि मैं किस तरह से केजरीवाल को रोकूं काम करने से किस तरह से केजरीवाल के मंत्रियों को गिरफतार करूँ किस तरह से केजरीवाल पे कीचड फेंकू मेरा आपसे निवेदन है 18 मैंसे 2 घंटे भी अगर आप देश के लिए काम कर लें तो देश में महगाई और बेरुजगारी जिससे जनता तरस्त है थोड़े से लोगों को निजात मिल जाएगी इतना नेगेटिव इतना नेगेटिव मत बनी है थोड़ा सा पॉजिटिव सोचिये जनता के बारे बहुत बहुत शुक्रिया तो मेरा ये कहना है MCD का चिनाव अब बड़ा क्लियर होता जा रहा है भाजपा के दस वीडियो बनाम केजरिवाल के दस काम जनता को तै करना है कि वो उनको भाजपा के दस वीडियो चाहिए या केजरिवाल के दस काम चाहिए केजरिवाल के दस गारंटी चाहिए चार तारिक को चुनाव है चार तारिक को दिल्ली की जनता मेरे को कुछ कहने की जुरूरत नहीं है दिल्ली की जनता इन वीडियो सारे वीडियो का जवाब दिल्ली की जनता दे देगी Thank you Thank you I I I I I I I I I